क्यों कुछ situations में हमारे wrong day यानी goose bumps आ जाते हैं क्यों कुछ देर पाने में हाथ और पैर डालने से ऐसी silver day आ जाती हैं आखिर हमारी अंगुली के नाखुनों में ये सफेद दाग क्यों होता है पच्चे जब रोते हैं तो उनके आशू क्यों नहीं निकलते हैं और क्यों फीमेल्स के मुकाबले अधिकतर male सी color blend होते हैं इन सबी चीजों के जवाब इस वीडियो की ही तरह शौकिंग है तो बने र का connection इतना ज़्यादा स्ट्रॉंग है कि हमारी बॉड़ी में कहीं भी कोई गड़बड होती है कोई बीमारी या न्यूट्रेंस की कमी होती है तो उसके सिम्टमस हमें बहुत जल्दी दिखाई देने लग जाते हैं ताकि हम उसे तुरन ठीक कर सके नमबर 20 1989 में The American Journal of Public Health में प सबसे ही बनाई जाती है जिस वज़े से left-handed लोगों को जीने में ज़्यादा प्रब्लम होती है और left-handed लोगों में किसी भी तरह के accident के चांसे ज़्यादा होते हैं जिनसे उनकी मौत भी हो सकती है आपको पता ही होगा कि हमारा दिमाग ही हमारी पूरी बॉड़ी को कंट्रोल करता है पर क्या आप जानते हैं कि सर्जरी के टाइम हमारे दिमाग को आधा करके उसे अलग रखा जा सकता है और इससे हमारे दिमाग पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा और हमारा ब्रेन 40 की उम अगर आपको अपनी जुबान देखकर ऐसा लगता है कि उसका हर पार्ट एक अलग तरह के टेस्ट को सेंस करने के लिए बना है तो आपका ऐसा सोचना खलत होगा रिसेंट रिसर्चेस के अकॉर्डिंग जुबान के हर पार्ट में हर तरह के टेस्ट जैसे खटा, मीठा और तीखे को सेंस करने की एबिलेटी होती है और हम आपको बता दे कि मेल्स की टंग का साइज 3.3 इंच और फिमेल्स की टंग का साइज 3.1 इंच होता है हमारे होट पूरे शरीर के सबसे ज़्यादा सेंसिटिव पार्ट होते हैं वही होटों के पीछे एक मैसेटर नाम की मसल होती है जो हमें खाना चबाने में हमारी मदद करती है और ये मसल इतनी स्टॉंग होती है कि इसकी मदद से हम 90 किलो तक का वजन उठा सकते हैं दोस्तो आपने कभी सुचा है कि जो लोग कैंसर के मरीज होते हैं वो अपने बालों को कटवा देते हैं वेल वो खुद ऐसा नहीं करते हैं कैंसर का इलाज करने के लिए कीमो थेरेपी का यूज करा जाता है जिसके साइट इफेक्ट से इंसान के बाल गिरने लगते हैं वैसे एक हेल्दि इंसान के बाल हर रोज 0.03 cm तक ग्रो करते हैं और human body के सभी hair follicles जिनसे hair grow करते हैं हमारा brain हमारी बाड़ी के weight का सरिफ 2% होता है पर फिर भी ये 30% oxygen अकेले consume करता है अब क्योंकि हमारा brain ही हमारी पूरी body को control करता है इसलिए इसे बहुत ज़दा energy की भी जरूरत होती है और यही वज़य है कि यह ज़दा oxygen भी use करता है इनसान होया जानवर जिन्दा रहने के लिए उसे खाना खाना बहुत जरूरी है पर क्या आपने कभी सोचा है कि हम अपने जीवन भर में कितना खाना खा जाते हैं फिल साइंटिस्ट ने इस बात पर research करी जिससे ये साबित हुआ कि एक average healthy इंसान 70 साल की उमर तक करीब 30,000 kg तक खाना खा लेता है क्या आपको पता है मच्छर से मौथ होने के लिए एक इंसान को अपने आपको 2 million मच्छरों से कटवाना पड़ेगा अब ये आखिर कोई क्यों ही करेगा पर fact तो ये है कि एक मच्छर आपकी बाड़ी से 0.01 ml तक blood absorb कर लेता है तो blood loss से मौथ होने के लिए आपको 2 million मच्छर लगेंगे क्या आप जानते हैं कि human brain का 73% part पानी से बना होता है और पानी human body के लिए बहुत ज़दा important है जब आपकी body में पानी की कमी आपके body weight के 1% के बराबर होती है तो आपको प्यास लगने लगती है यानि अगर आपका वज़न 50 kg है तो आपकी body में यदि 5 लिटर से कम पानी होगा तो आपको बहुत तेज प्यास लगने लगेगी अगर आपका कोई जुड़वा होता तो उसके भी finger prints अलग होते पर क्या आप जानते हैं आपकी उंगलियों के तरह आपकी जुबान भी बहुत unique है अगर आप अपने जुबान का प्रिंट करो तो वो भी इस दुनिया में किसी से match नहीं होगा हब देखते हैं कि कब वो दिनाता है जब हम सभी अपना फोन अपनी जुबान से अनलोक कर रहे होंगे अगर हम अपने lungs को body से बाहर निकाल कर पानी में डाल दे तो वो पानी पर तैर सकते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम चाहे कितनी भी सांस अंदर या बहार छोड़ें अमारे lungs में हमेशा एक लिटर ऑक्सिजन जमा रहती है जिसे residual lung volume भी कहते हैं और इसी वज़े से lungs पानी पर तैर पाते हैं दोस्तो अगर आप गहरी नीन सो रहे हो और एक गंदी बदबुदार चीज़ आपकी नाक के पास रख दी जाए या कोई बहुत अच्छी खुश्बू आपको सुंगाई जाए तो क्या आप जाग जाओगे वेल न्यू ब्राउन युनिवरसिटी में करी गई एक स्टडी में सोते हुए लोगों को हिला के शोर मचा के और आखों पे लाइट मार के उठाने की कोशिश की गई तो सब ही उड़ गए मगर जब उनके नाक के पास किसी चीज को रख के उसे स्मेल कराया गया तो उन में से कोई भी नहीं उठा जब दो लोग आपस में 10 सेकंड के लिए किस्ट करते हैं तो 8 करोड से जधा बैक्टीरिया उन दोनों के मुझसे आपस में ट्रांसफर हो जाते हैं एक बच्चा जब पैदा होता है तो उसकी बॉड़ी में एक कप के बराबर खून होता है और बच्चे रोते हुए अपने आसू नहीं भासकते ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनके टियर डक्स अभी भी बस डवलप हो रहे होते हैं और दोस्तों क्या आपको पता है इंसान के नाक और कान बच्चपन से लेकर मड़ने तक बढ़ते रहते हैं इसी वज़े से इंसान का चहरा उमर के साथ बदलते हुए नजर आने लगता है आपने नोटिस किया होगा कि जब आप लंबे समय तक पानी में रहते हो तो आपके हाथों और पैरों की उंगलियों में अजीब सी सिल्वटे पढ़ जाती हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है आखिर इनका कोई फायदा होता है या नुकसान यूगे की उनिवसिटी में साइन्टिस ने इस बात पर रिसर्च करके ये बताया कि ये सिल्वटे असल में बहुत काम की होती हैं जब हमारे हाथ पैर गीले होते हैं तो ये सिल्वटे हमें चीज़ों को पकड़ने में मदद करती है अगर ये सिल्वर्टे नहीं पड़ेगे तो हम अपने हाथों से किसी भी चीज़ को नहीं पकड़ पाएंगे दोस्तो एक इंसान अपनी लाइफ में एक लाख साथ हजार किलो मीटर तक चलता है इतने में वो इंसान चार बार पूरे अर्थ के चकर लगा सकता है और चलना हमारी सिहत के लिए बहुत अच्छा होता है Cancer Research UK के According हर दिन सिर्फ 30 मिनट चलने से आपकी बाड़ी में कम फैट जमा होता है और आप ज़्यादा फिट रहते हैं दोस्तों आपने कभी सोचा है कि कई सिचुएशन में हमारे रॉंग टे क्यों खड़े हो जाते हैं यानि हमें गूस बंप क्यों आ जाते हैं जब यह हॉर्मोन अचानक से बहुत ज़दा अमांट में रिलीस हो जाता है तब आपके रॉंग टे यानि गूस बंप्स आ जाते हैं जबकि मेल्स कुछ ही कलर देख पाते हैं और मेल्स को एक ही कलर के अलग-अलग शेट्स पहचानने में भी दिक्कत होती है कलर ब्लाइंड होने के चांसेस भी मेल्स में ही जदा होता है। इसलिए एक एवरेज फीमेल एक मिनिट में 18-20 बार अपनी पल के जपकाती है, वहीं एक मेल सिर्फ 11-12 बारे ज़़ा है।